तो अगर आप भी सुबह सुबह कुछ हेल्दी और टेस्टी खाना चाहते हैं और बच्चों को भी कुछ हेल्दी और टेस्टी टिफ़िन में देना चाहते हैं तो इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। आज की रेसिपी बहुत ही मज़ेदार होने वाली है। मैं आपको तीन तरीके से ये रेसिपी बनाना बताऊँगी। तो चलिए आइए देखते हैं आज की मज़ेदार रेसिपी। तो इसके लिए सबसे पहले हम मिक्सर जार में लेंगे एक चौथाई कप नारियल का बुरादा। आप यहाँ पे सूखा नारियल भी ले सकते हैं या फिर आपके पास अगर ताज़ा नारियल है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद तीन कली लहसुन की ऐड करेंगे, थोड़ा सा करी पत्ता ऐड कर देंगे बढ़िया टेस्ट के लिए। साथ ही इसमें ऐड करेंगे तीखेपन के लिए तीन छोटी हरी मिर्ची मैंने ऐड की है, साथ ही आधा चम्मच ज़ीरा, आधा नींबू का रस इसमें ऐड करेंगे, साथ ही धनिया पत्ती ऐड करेंगे मुट्ठी भर और इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा पानी डाल करके हमें इसका बढ़िया सा पेस्ट तैयार कर लेना है। तो ये देखिए बढ़िया से इसे मैंने तैयार कर लिया है। अब इसे और भी मज़ेदार और टेस्टी बनाने के लिए हम इसे इसमें लगाएँगे बढ़िया सा तड़का। तो तड़के पैन में एक छोटा चम्मच तेल गरम कर लेंगे, उसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा, आधा छोटा चम्मच ही ऐड कर देंगे सरसों, थोड़ी सी सूखी लाल मिर्च, थोड़ा सा करी पत्ता और इसके बाद हमें इसे बढ़िया से तिड़कने देना है। जैसे ही बढ़िया से तिड़क जाएगा हम इस तड़के को हमारी ये मज़ेदार सी डिलीशियस सी चटनी में ऐड कर देना है। तो ये हमारी बहुत ही इंस्टेंट और बहुत ही चटपटी सी चटनी बन करके तैयार हो गई है। बहुत ही झटपट ये बनती है और इस रेसिपी के साथ ये परफेक्ट जाती है। तो लीजिए बन के तैयार है, इसे रखते हैं अब साइड में। अब यहाँ पे मैंने ले लिया है आधा कप मूंग दाल। तो इसे मैंने आधे घंटे पहले गर्म पानी में फुला करके रख दिया था। अगर आप इस नाश्ते को सुबह बना रहे हैं तो आप इसे रात भर फूलने के लिए छोड़ सकते हैं, या फिर अगर आप इंस्टेंटली बना रहे हैं तो आधे घंटे में ये बहुत ही बढ़िया से फूल जाते हैं। तो गर्म पानी में आप इन्हें फुला दीजिए, बढ़िया से ये फूल जाएँगे। तो इसका सारा पानी निकाल देंगे और इसे मिक्सर जार में ट्रांसफ़र कर देंगे। इसी के साथ इसमें डालेंगे कुछ हरी मिर्ची, एक इंच अदरक का टुकड़ा और लहसुन यहाँ पे ऑप्शनल है, मैं यहाँ पे चार लहसुन की कली ऐड करूँगी। थोड़ा सा पानी डाल करके हम इसे पीस लेंगे, लगभग एक चम्मच के करीब। बहुत ज़्यादा पानी नहीं ऐड करना है। तो बस ये बहुत ही फाइन पेस्ट बन करके तैयार हो गया है। अब इसमें लगभग एक चम्मच के करीब हम और पानी ऐड कर देंगे। तो मैंने मिक्सर जार में ही पानी डाल करके इसे बढ़िया से मिला लिया है। तो अब हम इसे मिला करके, ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी इस तरीके से रहनी चाहिए। तो मिला करके अब इसमें हम ऐड कर देंगे एक बड़ा चम्मच सूजी। तो सूजी डालना पूरी तरीके से ऑप्शनल है, आप इसकी जगह पे चावल का आटा इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप चाहे तो यहाँ पे थोड़ा सा आटा भी इस्तेमाल कर सकते हैं गेहूँ का। तो अब इस बैटर को हम तीन तरीके से बनाने वाले हैं, तो मैं इसे आधे आधे में डिवाइड कर लूँगी। तो इस तरीके से आधा पोर्शन मैंने अभी लिया है, आधे का हम इसमें बाद में इस्तेमाल करेंगे। तो पहली रेसिपी बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे एक चम्मच जितना हरी शिमला मिर्च, लाल शिमला मिर्च और इसी के साथ हम यहाँ पे ऐड कर देंगे थोड़े से कॉर्न। तो आप यहाँ पे सब्जियाँ अपने मन मुताबिक ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा मैंने यहाँ एक चम्मच के करीब प्याज बारीक काट करके ऐड कर दिया है। एक चुटकी डालेंगे हल्दी, साथ ही आधा चम्मच यहाँ ज़ीरा जाएगा, एक चौथाई चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे और आधा चम्मच चाट मसाला, थोड़ा सा धनिया पत्ती बढ़िया से डालेंगे और इसे हम बढ़िया से मिला लेंगे। और मिलाने के बाद थोड़ा सा और पानी हम इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने लगभग एक छोटा चम्मच के करीब पानी ऐड किया है और बढ़िया से इसे मिला लिया है। अब अपने नाश्ते को बहुत ही मज़ेदार फ्लफ़ी बनाने के लिए हम इसमें ऐड कर देंगे एक छोटा चम्मच इनो फ्रूट सॉल्ट। तो अगर आपको बिल्कुल ऑमलेट वाला टेक्सचर चाहिए ना, तो आप इसमें इनो फ्रूट सॉल्ट ही ऐड करिएगा। और अगर थोड़ा सा फ्लफ़ी कम चाहिए तो आप इसमें बेकिंग सोडा ऐड कर सकते हैं, लगभग दो चुटकी के करीब। तो ये देखिए इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं, अभी से ये बहुत ही फ्लफ़ी दिख रहा है। तो अब यहाँ पे एक पैन में हम बटर या तेल गरम करेंगे और इसके बाद हम इसे बढ़िया से गरम होने देंगे। तो पहला नाश्ता हम बनाने वाले हैं, तो इसके लिए हमें इस तरीके से बैटर को फैला लेना है। फैलाने के बाद, ढकने के बाद हमें इसे दो से तीन मिनट के लिए बढ़िया से सेक लेना है लो मीडियम फ्लेम पे। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने इसे सेक लिया है और जैसे ही ऊपर का सरफेस सिक जाएगा तो हमें इसे पलट लेना है। तो बटर से इसका टेस्ट बहुत ही टेस्टी आता है, तो आप इस तरीके से बना करके इसे तैयार कर सकते हैं। तो ये हमारा पहला नाश्ता बन करके तैयार हो गया है। चलिए अब मैं आपको दूसरा नाश्ता बनाना बताती हूँ, जो कि बच्चों का बहुत ही फेवरेट है। तो इसके लिए थोड़ा सा तेल गरम कर लेंगे और यहाँ पे जो सेम बैटर था इसे हम इस तरीके से स्प्रेड कर लेंगे, थोड़ा सा इस तरीके से फैलाते हुए, और इसके ऊपर हम रखेंगे एक ब्रेड। ब्रेड के स्लाइसेस को इस तरीके से हल्का सा प्रेस कर देंगे ताकि ये बढ़िया से नीचे से चिपक जाए और ऊपर से हमें इस तरीके से जो बैटर है हमारा मूंग दाल वाला उसे हमें इस तरीके से स्प्रेड कर लेना है। ये देखिए बिल्कुल थोड़ा चम्मच से हम इसे बराबर करते जाएंगे ताकि ये बिल्कुल इवनली शेप में आ जाए इस तरीके से। और इस तरीके से करने के बाद हमें ऊपर वाले सरफेस को भी बढ़िया से फ्लैटन कर देना है और इसे ढक करके हमें दो से तीन मिनट पका लेना है लो फ्लेम पे। तो जैसे ही ऊपर का सरफेस सूख जाएगा तो आप इसे भी बढ़िया से पलट लीजिए। ये देखिए, और इसके बाद ये देखिए इसका टेक्सचर है ना बिल्कुल मज़ेदार, एकदम डिलीशियस। बच्चे बड़े सभी इसे देख करके खुश होने वाले हैं। तो दूसरी साइड भी हमें दो मिनट के लिए बढ़िया से सेक लेना है और अलटते पलटते हुए गोल्डन होने तक इसे सेक लेंगे। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही मज़ेदार सा ये नाश्ता बन करके तैयार होता है। आप इसे एक बार बना लीजिए, बच्चों को टिफ़िन में दीजिए, देखिए बार बार बच्चे आपको यही ज़िद करेंगे बनाने के लिए। तो चलिए मैं तीसरा बनाना बताती हूँ आपको, जो हम सब का फेवरेट है। तो इसके लिए जो मैंने बैटर बना बचा के रखा था, बस उसमें मैंने कुछ नहीं डाला है, नमक डाला है और जो इनो आधा बचा कर के रखा था उसे मैंने ऐड कर दिया है। अब इसके बाद इस तरीके से हमें छोटे-छोटे पोर्शन में इस तरीके से बैटर को फैला लेना है। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से। तो इसमें मैंने हल्दी वगैरह कुछ नहीं डाला है, अगर आप चाहें तो डाल सकते हैं। और जो सब्जियां हमने काट करके रखी थी, जैसे कि शिमला मिर्च हो गया, प्याज हो गया, थोड़ा सा हमने धनिया पत्ती ऐड कर दिया है। ये देखिए कॉर्न ऐड करेंगे, जो भी आपके पास अवेलेबल है आप उसे ऐड कर सकते हैं। पनीर किस टॉपिंग की जा सकती है, आप इसमें मशरूम की टॉपिंग कर सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल है। और इस तरीके से थोड़ा सा छिड़क देंगे ऑरिगेनो और थोड़ा सा यहाँ पे चिली फ्लेक्स और इसे हम ढक करके तीन से चार मिनट बढ़िया से सीखने देंगे। तो आप यहाँ पे चाहे तो चीज़ भी ऐड कर सकते हैं, अगर आपके पास है तो बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा। तो इस तरीके से हम दूसरी तरफ भी बढ़िया से सेक लेंगे ताकि सब्जियाँ थोड़ी सी और पक जाएँ और खाने में बहुत ही मज़ेदार लगें। तो इस तरीके से दूसरी तरफ भी मैं दो मिनट के लिए सेक लूँगी इस तरीके से लो फ्लेम पे। और ये लीजिए तीसरा वाला भी हमारा बन करके मज़ेदार सा नाश्ता तैयार है। तो चलिए अब हम इसे प्लेटिंग करते हैं। तो ये हमारी मज़ेदार सी रेसिपी बन करके तैयार है। आपको इनमें से कौन सी रेसिपी पसंद आई मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आप इसे कब बनाने वाले हैं वो भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो I hope आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और यदि आप इसे फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। इस तरीके से देखिए इसकी एकदम स्पॉन्जी, और मैं आपको इसे कट करके भी दिखा देती हूँ। आपको लग रहा होगा ना कि अंदर से कहीं कच्चा ना रह जाए, तो अगर आप इसे लो फ्लेम पे सेकेंगे ना तो बिल्कुल भी ये कच्चा नहीं रहेगा। और आप इसे एक बार बस खाएंगे ना तो आपको ऐसा फील होगा कि आप ऑमलेट और ब्रेड खा रहे हैं। इतना टेस्टी और इतना मज़ेदार लगता है। बिना ऑमलेट के ये मज़ेदार सी हेल्दी सी रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर कमेंट करिएगा। तो लीजिए मैं आपको इसे भी चीला जो हमने बनाया था वो भी मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ। बहुत ही फ्लफ़ी, बहुत ही मज़ेदार बन करके तैयार हुई है। तो इसी तरीके से आप भी बनाइए, बच्चों को खिलाइए, बच्चे बहुत ही खुश होंगे। मिलते हैं कल सुबह नौ बजे एक और रेसिपी के साथ। Till then take care and bye.